हेलो एस्पिरेंट्स, स्वागत है आपका हमारे चैनल DU wali पर। तो जैसे कि आप सभी को पता है कि CUET के एग्जाम में अब सिर्फ चालीस दिन ही बाकी हैं। इक्कीस मई से इकतीस मई के बीच में आपका एग्जाम कंडक्ट किया जाएगा और बहुत ही जल्द आपके एडमिट कार्ड्स भी रिलीज़ होना शुरू हो जाएंगे। आज की वीडियो स्पेशली उन स्टूडेंट्स के लिए होने वाली है जिन्होंने अब तक CUET की प्रिपरेशन करना शुरू नहीं किया है या फिर CUET की प्रिपरेशन को उतना सीरियसली नहीं लिया है। आज की वीडियो में हम कुछ टिप्स और स्ट्रैटेजीज डिस्कस करने वाले हैं जिसकी हेल्प से आप चालीस डेज़ में भी ज़ीरो से हंड्रेड तक जा सकते हो और अपने ड्रीम कॉलेज में एडमिशन ले सकते हो। तो वीडियो को एंड तक ज़रूर देखना। तो सबसे पहली चीज़ आती है स्ट्रैटेजी। अब अगर आप एक सॉलिड स्ट्रैटेजी बना लोगे तो चालीस डेज़ में भी आप पूरा सिलेबस कवर कर सकते हो और गारंटेड बहुत अच्छा स्कोर कर सकते हो अपने एग्जाम में। अब वो स्ट्रैटेजी क्या होनी चाहिए उस बारे में हम बात करते हैं। अब सबसे पहले अपने सिलेबस को समझो। C U E T dot samarth dot A C dot in website पे जाओ, अपने सिलेबस को डाउनलोड करो, पढ़ो, समझो क्या क्या आने वाला है एग्जाम में। उसके बाद अपने एग्जाम पैटर्न को समझो, टोटल कितने क्वेश्चंस आने वाले हैं, आपको मिनिमम कितने अटेम्प्ट करने हैं, एक सेक्शन आपको कितनी ड्यूरेशन में करना है। अब सब समझने के बाद आपको क्या करना है कि एक टाइम टेबल बनाना है और मैं सजेस्ट करूँगी कि आप टाइम टेबल वीकली बेसिस पे बनाओ, मतलब कि ये कि एक हफ्ते में आपको कितना कवर करना है वो सारी चीज़ें। अब सिंस आपके पास सिर्फ फोर्टी डेज़ हैं तो आप ये लगा लो कि एक दिन में मिनिमम आपको छः से सात घंटे तो पढ़ना ही है। अब छः से सात घंटे पढ़ने का मतलब ये नहीं है कि आप लगातार छः से सात घंटे पढ़ रहे हो, नहीं, आप दो तीन घंटे पढ़ो, ब्रेक लो, उसके बाद फिर से दो तीन घंटे पढ़ो। पहले हफ्ते में उन टॉपिक्स को कवर करो जो आपको आते हैं, प्लस जिनका एग्जाम में काफ़ी ज़्यादा आने का चांस है। इस तरीके से करोगे तो पहले के दो हफ्ते में ही आपका major chunk of syllabus cover हो जाएगा, ठीक है। और जो भी पढ़ोगे एम सी क्यू पैटर्न के अकॉर्डिंग ही पढ़ना, आपको कोई भी लेंदी लेंदी आंसर्स लर्न करने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं है। और टाइम टेबल बनाते वक्त ये याद रखना कि आपको एक वीक में सारे सब्जेक्ट्स थोड़े थोड़े कवर करने हैं, वरना लास्ट में क्या होगा कि आप दो ही सब्जेक्ट्स पूरे कर पाओगे और आपकी बाकी सब्जेक्ट्स की प्रिपरेशन के लिए आपको टाइम नहीं मिलेगा, ठीक है। तो कोशिश करना कि एक दिन में मिनिमम आप दो सब्जेक्ट्स तो पढ़ो और अगले दिन दो डिफरेंट सब्जेक्ट्स पढ़ो। अब टाइम टेबल बनाने के बाद जब आप एक एक करके अपने सब्जेक्ट्स, अपने टॉपिक्स पढ़ना शुरू करोगे, तब हर टॉपिक के साथ साथ नोट्स बनाते जाना एक अलग डिफरेंट नोटबुक में, और डे एंड पे उन नोट्स को ज़रूर से रिवाइज कर लेना। इससे क्या होगा कि आपने जो भी पूरे दिन में पढ़ा है वो पक्का हो जाएगा और आप भूलोगे नहीं, ठीक है। प्रिपरेशन के लिए एन सी ई आर टी पे ही फोकस करना, एन सी ई आर टी को ही फॉलो करना, क्योंकि आपके पेपर में डोमेन में वही आने वाली है। और लास्ट का एक वीक आप रिविजन के लिए रखो। ये जो आखिरी का एक हफ्ता होगा, यहाँ टाइम आता है मॉक टेस्ट सॉल्व करने का, ठीक है। बाय this time आपका मेजर सारा सिलेबस कवर हो गया होगा। आप ऑनलाइन या offline C U E T U G sample question papers की बुक्स परचेज कर सकते हो। आप चाहो तो किरण इंस्टीट्यूट की बुक आप परचेज कर सकते हो, जिसमें आपको लैंग्वेज, डोमेन और आपका जनरल टेस्ट तीनों एक ही बुक में आपको मिल जाएंगे। अब मॉक सॉल्व करना ज़रूरी इसलिए है क्योंकि सबसे पहले आपकी रिवीजन हो जाएगी, आपको पता चलेगा आप कहाँ स्टैंड करते हो, आपको कितना आता है।
दूसरी चीज़, आप टाइम रहते ही अपनी वीकनेसेस को इम्प्रूव कर पाओगे। तीसरी चीज़, जब आप मॉक टेस्ट सॉल्व करोगे तब आपको पता चलेगा कि आप कितने टाइम में कितने क्वेश्चन सॉल्व कर पा रहे हो और उसी अकॉर्डिंग आप खुद को स्पीड अप भी कर पाओगे। जनरली ऐसे एग्जाम्स में यही होता है कि आपको पेपर तो आता है पर आप टाइम से पेपर पूरा नहीं कर पाते हो, पेपर आपका छूट जाता है। इसीलिए इनफ मॉक टेस्ट प्रैक्टिस करके जाना। मेरे अकॉर्डिंग दस पंद्रह सैम्पल पेपर्स आप बिल्कुल सॉल्व करके जाना। I am sure अगर ये सब टिप्स आप सिंसियरली फॉलो करो तो अभी भी आपका एडमिशन मिरांडा हाउस और एस आर सी सी जैसे टॉप कॉलेजेस में हो सकता है। तो आज के लिए बस इतना ही। अगर कोई भी डाउट आपका रह जाता है तो आप नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हो। वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कर देना। ऐसे ही सी यू ई टी और डी you updates के लिए आप चैनल को सब्सक्राइब भी कर सकते हो। Stay tuned.